जय हिंद, वंदे मातरम साथियों। जी हाँ, बिल्कुल आपने ठीक सुना, 40 नंबर पर भी होगा दोस्तों सिलेक्शन। कैसे, वो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। जो थंबनेल आपने देखा है उस पर पूरी चर्चा करेंगे, क्या है, कैसे होगा, सारी चीज़ आप सभी को बताने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा देखना ताकि आपकी समझ में सारी बात आ सके और क्लियरली दोस्तों आप सभी को जो है बात बिल्कुल समझ में आ जाएगी। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बात कर लेते हैं दोस्तों, आप सभी को पता है एसएससी जीडी की ये भर्ती तो चली रही है, साथ में अगस्त 2024 से एक और नई भर्ती आने वाली है। अगर आपको ये लगता है कि मेरा इसमें सिलेक्शन नहीं हो सकता है, नंबर काफ़ी ज़्यादा कम है, तो आप नई भर्ती की तैयारी भी कर सकते हैं। अगर आपको अपनी ड्रीम पोस्ट इसमें नहीं मिल रही है, क्योंकि आने वाले टाइम में काफ़ी बड़ी संख्या में वैकेंसी आने वाली है, तो उसके लिए सबसे बेस्ट बुक है दोस्तों चक्षु पब्लिकेशन की। ये बुक आप पढ़ेंगे तो आपका दोस्तों एग्जाम ईजिली यहाँ पर पास हो जाएगा। ये बुक आप देख पा रहे हैं, ये दोस्तों SSC GD constable 2024 की जो वैकेंसी आने वाली है अगस्त से, उसके लिए ये बुक है। तो अपनी तैयारी आप अभी से शुरू कर सकते हैं ताकि आपको जो है कोई भी दिक्कत का सामना ना करना पड़े। ये बुक आप लोगों के लिए one of the best book रहने वाली है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये बुक काफ़ी ज़्यादा बेस्ट है, इसमें आपको सॉल्यूशन भी देखने को मिल जाता है। और दोस्तों इनका यहाँ पर जो है जीडी SSC GD constable के लिए जो है गाइड बुक भी आती है, स्टडी गाइड बुक, और दोस्तों इनका जो है यहाँ पर प्रैक्टिस सेट भी आते हैं। तो दोनों बुकों का कॉम्बो है, इनको आप ले सकते हैं दोस्तों। लिंक इसका वीडियो के DESCRIPTION बॉक्स में दिया है ऑनलाइन परचेस करने का, चक्षु पब्लिक प्रकाशन का, ठीक है। तो या आप इन्हें दोस्तों अपने नज़दीकी किसी भी बुक सेलर से परचेस कर सकते हैं। ऑनलाइन का जो लिंक है मैंने वीडियो के DESCRIPTION बॉक्स में प्रोवाइड करा दिया है, वहाँ से ईजिली परचेस कर सकते हैं। तो जिसको भी परचेस करना है जाके एक बार लिंक जरूर चेक कर लेना। अब मैं आपको बता रहा हूँ कैसे होगा 40 नंबर पर सिलेक्शन। जी हाँ, अभी देखिए दोस्तों आप सभी के जो है रो मार्क्स की बात कर रहा हूँ मैं। अभी आने वाले टाइम में आपका नॉर्मलाइजेशन भी होगा, तो इससे एक बहुत बड़ा आपको फ़ायदा हो सकता है। बेसिकली उन लोगों को ज़्यादा फ़ायदा होगा जो दोस्तों नॉर्थ ईस्ट से या असम दोस्तों ऐसे स्टेट से बिलोंग करते हैं जिनकी कट ऑफ काफ़ी ज़्यादा कम जाती है। ये 40 नंबर पर सिलेक्शन यूपी, बिहार, राजस्थान, दोस्तों छत्तीसगढ़, हरियाणा, दिल्ली, इन लोगों के लिए नहीं है। ये उन लोगों के लिए है जिनका दोस्तों यहाँ पर जो है 40-50 नंबर के आसपास वहाँ पर कट ऑफ लग जाती है या उससे अधिक भी लगती है, वहाँ की बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पर आप देखेंगे जैसे दोस्तों राज्य हैं, और मैं आपको दिखाने वाला हूँ, प्रूफ भी दिखाने, दिखाऊंगा, वो आप देखना। जैसे दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे छत्तीसगढ़ है, छत्तीसगढ़ में 40 नंबर पर सिलेक्शन हुआ था पिछली बार ई डब्ल्यू एस में। ये दोस्तों आपका ओनली जो कट ऑफ है ये मेल के लिए है और वो भी फिजिकल का कट ऑफ। नीचे आप देखेंगे दोस्तों 40 नंबर वाले भी आपको काफ़ी दिखाई देंगे। जैसे दोस्तों यहाँ देखेंगे 40 नंबर, 40 नंबर, इकतालीस नंबर, ठीक है। तो ऐसे भी आपको काफ़ी दिखाई देंगे। और जिनके दोस्तों 50-70 के आसपास नंबर आ रहे हैं उनका भी दोस्तों सिलेक्शन निश्चित ही है इसमें। ये देखिए कैसे, वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। देखो यहाँ पर दोस्तों 50-70 के आसपास ही आपको नंबर दिखाई दे रहे होंगे जितने भी दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। ये महाराष्ट्र, वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, गुजरात, जम्मू जम्मू एंड कश्मीर, पंजाब, असम, मैं इन, इन स्टेटों की बात कर रहा हूँ। कैसे होगा ध्यान से समझना।
देखिए मैं अब आपको प्रूफ दिखाता हूँ, एक ऐसा प्रूफ जिसे देखकर आपको एक बहुत बड़ा झटका लगने वाला है, तो ध्यान से देखना है वो सारी चीज़ें। देखिए एक स्टडी डिटेल्स एक स्टूडेंट की दिखा रहा हूँ मैं, स्टूडेंट डिटेल्स हैं रैंक आईक्यू पर। इसका नाम रंजीत चौहान है और ये बिलोंग जो करता है दोस्तों कहाँ से करता है, वेस्ट बंगाल से। अब वेस्ट बंगाल से बिलोंग करता है तो आपको खुद पता है वेस्ट बंगाल का कट ऑफ काफ़ी ज़्यादा कम जाता है। इस भाई के दोस्तों देखो ओबीसी से बिलोंग करता है, नंबर देखो कितने हैं, ढाई बजे वाले शिफ्ट थी इसकी। इसके जो नंबर है, इसके नंबर है बयालीस, यहाँ पर आप देख, देख सकते हैं बयालीस नंबर है इस, इस, इसके। और मैंने आपसे बोला था कि भाई साहब चालीस नंबर के आसपास सिलेक्शन निश्चित है, वो कैसे, देखिए इस भाई के चालीस नंबर है, बयालीस नंबर मतलब। इसके देखिए दोस्तों नॉर्मलाइजेशन इसको कितना हो गया, इसका हो गया भाई साहब तिहत्तर। अब आप खुद सोचिए तिहत्तर नंबर पर कैसे सिलेक्शन नहीं होगा, वो भी कहाँ पर, वेस्ट बंगाल में, वो भी ओबीसी कैटेगरी में, समझ रहे हो। तो इतना नंबर दोस्तों इसका इंक्रीज हुआ, इसलिए मैंने बोला कि भाई चालीस नंबर जिसके आ रहे हैं उसका भी सिलेक्शन है, वो अपने आप को ये मत समझे कि मेरा सिलेक्शन नहीं होगा। बहुत सारे बच्चे बोलेंगे भैया ये फेक है, इतना नॉर्मलाइजेशन नहीं बढ़ता है, यानी इसमें दोस्तों इकतीस नंबर का नॉर्मलाइजेशन बढ़ा, इकतीस पॉइंट दो नंबर का, ठीक है। तो इतना नॉर्मलाइजेशन बढ़ सकता है क्या? बहुत से बच्चों को यकीन नहीं हो रहा होगा, बहुत से बच्चे बोल रहे होंगे कि भैया ऐसे ही बढ़ा दिया है, कम से कम अठारह उन्नीस नंबर का नॉर्मलाइजेशन होता है, इससे ज़्यादा नहीं होता है। दोस्तों इस, इस बार काफ़ी कुछ बड़े बदलाव भी किए गए हैं। आपको पता है दोस्तों नेगेटिव मार्किंग को एक बटे चार, एक बटे चार से एक बटे आठ कर दिया है, ये भी हो सकता है, तो ये क्यों नहीं हो सकता है? आप कुछ सोचते हैं और दोस्तों एसएससी कुछ और कर देता है। बहुत से बच्चों को तो इस पर भी यकीन नहीं था काफ़ी दिन तक कि एक बटे आठ की है एक बटे चार की है, लेकिन हुआ यही कि एक बटे आठ की हो गई। तो भाई हो कुछ भी सकता है, आप अपनी तरफ से कुछ भी नहीं कह सकते, समझ रहे हो। क्या पता आपका जो कट ऑफ है इससे भी कम चला जाए वेस्ट बंगाल का, और आप बोले भैया ऐसे नहीं हो सकता है और आप तैयारी नहीं करें। आपको पता है दिल्ली पुलिस का, दिल्ली पुलिस का जो फिजिकल कट ऑफ गया था, उसके बाद फाइनल जो कट ऑफ गया था उसमें बिल्कुल भी डिफरेंट नहीं था, जीरो पॉइंट कुछ का डिफरेंट आया था। तो हो कुछ भी सकता है, आप अपनी तरफ से कुछ भी नहीं बोल सकते। तो इसलिए दोस्तों इसको हम सही भी बोल सकते हैं, गलत भी बोल सकते हैं, लेकिन अभी हम सही गलत का फैसला नहीं कर सकते क्योंकि अभी हमारे पास कोई प्रूफ नहीं है कि इतने बढ़ सकते हैं या नहीं बढ़ सकते, क्योंकि अभी स्कोर कार्ड आया नहीं है। पहली बात तो ये है। और जो बच्चे तैयारी नहीं कर रहे हैं फिजिकल की, उनको सिर्फ एक बात बोलूँगा, भैया तैयारी कर लो फिजिकल की, क्योंकि इतना बहुत बुरा आपको पछताना पड़ सकता है अगर आप किसी ऐसे लोगों की बातों में आगे तैयारी नहीं कर रहे हैं जो लोग आपको भड़का रहे हैं, आपके दोस्त वगैरह हैं। तो ऐसा ना करें मेरे भाई, ठीक है। किसी के चक्कर में आके अपनी रनिंग को तैयार, रनिंग को मतलब यहाँ पर बंद ना करें, ठीक है। और देखो बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं कि सर आर डब्ल्यू वाले जो है कट ऑफ को इतना ज़्यादा हाई बता रहे हैं, हमारे नंबर तो इतने कम हैं, क्या हम तैयारी करें या नहीं करें। देखो आर डब्ल्यू वाले कट ऑफ अपने हिसाब से बता रहे हैं, मैं उनकी कट ऑफ गलत नहीं बोलूँगा क्योंकि वो हमसे बहुत ज़्यादा सीनियर है। लेकिन एक बात मैं आपसे जरूर बोलूँगा कि भाई साहब देखो पहले कट ऑफ आर डब्ल्यू वालों की दिल्ली पुलिस की मतलब आपको पता ही है दस दस नंबर का अंतर आया था, तो हो कुछ भी सकता है। तो आप जो है तैयारी करते रहें। अंकित भाटी सर ने भी एक बात बोली है कि कट ऑफ फेल भी हो सकती है, आप जो है अपनी फिजिकल तैयारी को रोके बिल्कुल ना, ठीक है। उन्होंने ये बात भी साफ साफ बोली है, अगर आपने सही से उनकी वीडियो देखी होगी तो।
अब मैं आपको बताता हूँ कितने नंबर पर आपका सिलेक्शन हो सकता है जिस एरिया से आप इस वीडियो को देख रहे हैं। दोस्तों कम शब्दों में ज़्यादा समझने की कोशिश करना, बिल्कुल आसानी से आपको समझ में आ जाएगा कितने नंबर पर आपका सिलेक्शन होगा। ये पुरानी कट ऑफ है फिजिकल की, केवल मेल के लिए, लड़कियों के लिए कट ऑफ नहीं है, लड़कों के लिए कट ऑफ है। जहाँ से भी इस वीडियो को आप देख रहे हैं सबके स्टेट यहाँ पर लिखे गए हैं। तो एक बात आप ये समझ लेना मेरे भाई कि यहाँ से आपको जो कट ऑफ निकालने का आसानी से तरीका समझ में आ जाएगा। अगर आपके इस कट ऑफ से अगर आपकी नॉर्मलाइजेशन नहीं हुआ, ये नॉर्मलाइजेशन की बात की बात कर रहा हूँ मैं, नॉर्मलाइजेशन के बाद देखो अगर इस कट ऑफ से भी बीस नंबर कम है तब भी आप अपनी तैयारी करो भाई फिजिकल की। क्यों? क्योंकि मैंने आपको बताया दोस्तों अठारह बीस नंबर तो वैसे बढ़ते ही हैं। अब आप बोलेंगे सबके थोड़े बढ़ेंगे, तो जी हाँ सबके नहीं बढ़ेंगे, लेकिन कुछ ऐसे इंसान भी होंगे जो इस वीडियो को देख रहे हैं और जो दोस्तों अपनी तैयारी नहीं कर रहा रहने की, अगर उसके बीस नंबर बढ़ गए तो वो क्या कर सकता है बताओ, वो वैसे ही बाहर हो जाएगा क्योंकि प्रैक्टिस नहीं की है। तो भाई साहब जिसके इस कट ऑफ से बीस नंबर भी कम है, रो मार्क्स हैं, तो वो तैयारी जरूर करें। क्यों? क्योंकि कभी भी नंबर बढ़ सकता है। और जो भाई सोच रहे हैं कि भैया मेरे नंबर जो है मुझे ऐसे बता दो कि मेरे नॉर्मलाइजेशन के बाद कितना होगा, तो नॉर्मलाइजेशन होने के बाद भी इस कट ऑफ से अगर आपके चार नंबर प्लस ज़्यादा जा रहा है, दो से लेकर चार नंबर, आपके एरिया की कट ऑफ देख लेना, खुद ही बता रहा हूँ। जैसे मान के चलो ई डब्ल्यू एस है यूपी से, उसके 120 नंबर है, इस बार अगर उसके 122 नंबर भी आ रहे हैं ना, वो तैयारी कर सकता है अपने फिजिकल की आराम से। 122 से 24 के बीच में आ रहा है तो बिल्कुल। एससी वाला जैसे 109 है, पिछली बार 109 पर गई थी फिजिकल कट ऑफ, अगर 109.9, 110 ही मान सकते हैं, अगर इसके इस बार इस 112 से 114 के बीच में नंबर आ रहे हैं तो आराम से फिजिकल की तैयारी कर सकता है। तो ऐसे ही आप अपने एरिया कट ऑफ निकाल सकते हैं, दो से चार नंबर कट ऑफ ज़्यादा बढ़ेगी, क्योंकि बस आपको पता है नेगेटिव मार्किंग का थोड़ा अंतर आ सकता है, क्योंकि इस बार पहले एक बटे चार की थी, इस बार एक बटे आठ की थी। अब वो बच्चे बोलेंगे वैकेंसी भी तो कम थी, तो भैया वैकेंसी कम तो 2021 में भी थी, तब तो पच्चीस हज़ार वैकेंसी थी, तब इतना कट ऑफ क्यों नहीं बढ़ा? तो नेगेटिव मार्किंग से थोड़ा बहुत फर्क आएगा। और पिछली बार तो 2021 में पचहत्तर लाख फॉर्म भरे थे, इस बार तो आपके उनचास उनचास लाख ही भरे हैं, ठीक है। तो इसलिए मैं आपसे से एक बात जरूर बोलूँगा कि बस अपना जो है थोड़ा सा ये ध्यान रखें कि हाँ भैया हमारा जो है बस कट ऑफ जो है बस नेगेटिव मार्किंग ऊपर नीचे कर सकती है, बाकी वैकेंसी से कोई इतना ज़्यादा फर्क पड़ने वाला नहीं है, क्योंकि हमारे पास फॉर्म भी उसी मात्रा में भरे गए हैं। तो आज के इस वीडियो में दोस्तों इतना ही, बस अपना ध्यान रखें और रनिंग की तैयारी जरूर करें। जय हिंद, वंदे मातरम।